चानिप के बाल जरल पाके लागल दाड़ी मश्टरई कनुकरी बिधै की सिभारी चाचा के कोई समझावा की जाके बतावा की कई सन बिहार भैल बाबड कडिगरी रखाईल बाफाईल जब आप पटना की सरकों पे आईएगा तो प्रति दिन कोई न कोई आंदोलन करते हुए दिख जाएगा जो रोजगार के लिए आवाज उठा रहा होता है अभी फिर से हम जहां आए हैं वहाँ बिहार प्रारंबिक सिक्षक संग के द्वारा जो है रोजगार की मांग की जा रही है ऐसा नहीं है कि ये लोग पहली बार आए हैं हमेशा ही लोगों को यहां पे देखा जाता है आखिर वो कौन सा मांग है जो लगतार आप लोगों के मांग उठाने के बावजूद भी पूरा नहीं हो रहा है जरा बताईएगा देखिए हम लोग बीटेट सीटेट पास अभेरती हैं लगभग साड़े तीन साल से हम लोग संघर्स कर रहे हैं और सरकार सुनने को तयार नहीं है कभी रिक्ति गन्ना हो रहा है कभी गलती हो रहा है फिर लेटर निकलता है दो महीने पहले यह सब काम करना चाहिए था लेक अगस्त के पहले सब्ताह में ही जो है सात्वे चरन का नोटिस जारी हो जाएगा और फिर अगस्त का बात हुआ फिर अक्टूबर का बात हुआ तो कब तक हम लोग सरकार के बातों पर यकीन करेंगे हम लोग यकीन नहीं कर सकते अब आप लोगों ने मूड बना लिया है कि जब तक नहीं नोटिफिकेसन आएगा तब तक नहीं जाएंगे आर पार की लड़ाई है हम लोग यहां से हटने वाले नहीं है अच्छा अभी हमने देखा कि कुछ गाना जो है आपने बरा जवर्दस तरीके से गाया पूरा जो है भीर जोश में आ गया वो गाना से हम चाह जाके कोई समझावा कि जाके बतावा कि कैसन बिहार भैल बाबड कडिगरी रखाईल बाफाईल बजी अराल जाईल इमनवाल चार भैल बाब कोई गुजरात भंब करेला मजूरी कवड के भाव कोई करे जीह जूरी कोई घूमे हाथ चूछे के हूना ही पूछे इमनवाल चार भैल बाबन इतिस चाचा के कोई समझावा कि जाके बतावा कि कैसन बिहार भैल बाब एक बाल उरने वाला गाना भी आपने सुनाई था वो भी हम चाहेंगे कि सुनाई था आपका आवाज जो है राज्जी के मुख मंतरी और सिख्छा मंतरी तक पहुच जाए और आपकी मांग पूरा हो जाए मैंने उन भाईयों के लिए रखा था वो गाना जिनका की एज खतम हो रहा है फिर भी सरकार सुनने को तयार नहीं है कितना दिन बैठेंगे वो लोग चानिप के बाल जरल पाके लागल दाड़ी मश्टरई कनोकरी बिधै की सिभारी मश्टरई कनोकरी बिधै की सिभारी बीएड के डिगरी अगोरे लफाई अटेट सीटेट पासका के गुईया तमाई चूकलना बाबुजी के करजा उधारी मश्टरई कनोकरी बिधै की सिभारी मश्टरई कनोकरी बिधै की सिभारी धन्यवाज तो आपने सुना गाना के जरीए जो है अपना इनका दर्द एक है कि लगतार इनके द्वारा जो मांग किया जा रहा है फिर भी सरकार नहीं सुन रही है कुछ